Dhanteras का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Dhanteras जो है भारत और नेपाल में मुख्य रूप से मनाया जाने वाला एक फेस्टिवल है। हालांकि इसे अक्रॉस द वर्ल्ड मनाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से भारत और नेपाल में इसे मनाया जाता है। और Dhanteras जो है अश्विन का जो महीना होता है उसके कृष्ण पक्ष के तेरहवें दिन होता है, यानी कि दिवाली से दो दिन पहले ये त्यौहार मनाया जाता है। और ये यूजुअली जो है यानी आमतौर पर जो है अक्टूबर या नवंबर में आता है। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि Dhanteras पाँच दिवसीय दिवाली त्यौहार की शुरुआत का प्रतीक है, तो आप कह सकते हैं Dhanteras marks the beginning of the five day Diwali festival. या अगर आप ये कहना चाहें कि Dhanteras के दिन लोग सोना, चांदी और बर्तन खरीदते हैं क्योंकि इसे शुभ माना जाता है, तो आप कह सकते हैं on Dhanteras people buy gold, silver and utensils as it is considered auspicious.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।